बिसलपूर में तहसील पत्रकार एस्ट्रेशन की बैठक में ही बैठक गेस्ट सहकारी चीनिमील के गेस्ट हाउस में आयोजित की गई बैठक में वार्ष का चुनाव करवाय चानी का निर्मान लिया गया है चुनाव में विनोत कुमार मिश्रा अखिल सिंग तोमर सरुसमीती से सरक्षर चुना गया सरक्षर की देख देख में वार्षिक चुनाव संपन भी हुआ जिसमें पीतराम गंगवार अध्यक श्याम बहादुर शर्मा वरिष्ट अधेच्छक अनमोल शर्मा महामंत्री सत्यदेव मिश्रा परमुक प्रवता संग्ठन मंत्री शियोकमार प्रभाकर दीपक गुपता रोनक अली अंसारी जैसे अत्यदी गडमान लोग वहां पर मजूर रहे यहाँ पर आपको बताय चले कि पत्रकारता की गंभीता को यहाँ पर घूमिल करने का कारे कर रहे थे जिसके चिन्ता होने का वीशे है कि पत्रकार में ही पत्रकार भीड के हिस्टा नहीं है समाह इस इमानदारी में निश्टा के साथ ही लेखनी और इसमाल करना चाहिए पत्रकार पुरी इमानदारी और निश्टा के साथ कार कर रहे हैं। काम मेरे उपर सोपा है। मैं पूरी इमानदारी और निश्टा के साथ अपने दाजितों का निर्वान करूँगा। जहां भी मेरी जरूरत होगी, संग्ठन की जरूरत होगी, मैं पूरी तरह से तत्पर रहूँगा। हाँ एक बात और है कि कुछ संग्ठन, कुछ पत्रकार जो समाज में पत्रकारता की छबी को धुमिल कर रहे हैं। संग्ठन में आज इस बात को प्रजोर से उठाया गया कि कोई भी व्यक्ति चाहें संग्ठन में बला पदादकारी हो, चाहें छोटा पदादकारी हो, संग्ठन की गर्मा को धान में रखते हुए काम करेगा। किसी भी साथी पर कहीं भी कोई आपत्ति होगी, कोई दिक्कत होगी, कोई उत्पिडन करेगा, तो पूरा संग्ठन उर्के साथ ख़ड़ा हो, किसी कीमत पर पत्रकारों का उत्पिडन बरदाफ नहीं किया जाएगा। बैठक में एक टूर ले जाए जाने का निनने लिया गया, एक टूर जागे सो धाम जाएगा, अगली बैठक बिलठंडा के गड़ानात मंदिर पर होगी, ये भी सरफ समती से तय किया गया है, मैं सभी साथियों से अफील करता हूँ, जो पत्रकारता से जुड़े हुए हैं कि पत्रकारता को पेशा ना बनाएं, समाज के लिए काम करें, क्योंकि पत्रकार एक ऐसा काम है पत्रकारता का, जो समाज को दिशा देने का काम करता है, कुछ पत्रकार साथी पत्रकारता की छबी को धूमिल कर रहे हैं, ये मैं हिर्दे से बहुत कष्ट मैसूस करता हूँ, सबी साथियों से फिर अन्रोद करता हूँ कि पत्रकारता की गर्मा को बनाए रखें हाँ अगर अगर अज़ सही पत्रकार है पत्रकारता को जानता है तो उसका कहीं भी उत्पीडन होगा तो मेरा संग्धन उनकी लिए खड़ा दिखाने है लेटिस्ट न्यूस देखने के लिए प्राइम ब्रेकिंग न्यूस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और साथ ही डेली अपडेट्स पाने के लिए बैल आइकन को प्रेंट करें